Hey guys, welcome back my YouTube channel Lalit Dewangan में आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। तो गाइस अभी मैं पहुंच चुका हूं औंधी गांव, और औंधी गांव जो पड़ता है भिलाई तीन से लगभग चार से पाँच किलोमीटर के डिस्टेंस पर है। और यहाँ पे भगवान गणेश जी की जो है मूर्तियाँ बनाया जाता है। और पिछले समय भी मैं आया हुआ था तो उस टाइम कलर नहीं हुआ था, और इस बार जो है कलर हो गया है। तो कलर वाले जो मूर्ति को आप लोगों को दिखलाने के लिए मैं औंधी गाँव पहुँचा हूँ। और अभी मैं आया हूँ, देख सकते हैं पीछे में लिखा हुआ है बल्ला चक्रधारी जी, तो उन्हीं के पास मैं पहुंचा हूं। और इस वाले गोदाम में जो है कलर का काम हो गया, और यहाँ पे जो है एक और गोदाम है भैया जी का, उसमें अभी कलर नहीं हुआ है। तो सबसे पहले जहाँ पे कलर का काम हुआ है वहाँ पे अपन चलते हैं, और यहाँ भी अगर कुछ कुछ जो कलर हुआ होगा उसको भी आप लोगों को दिखलाएंगे। तो सबसे पहले इस वाले गोदाम में अपन चलते हैं। चलिए अंदर चलते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है मूर्तिकार बल्ला चक्रधारी जी, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉन्टेक्ट नंबर भी लिखा हुआ है। यहाँ पे चार अलग अलग नंबर लिखे हुए हैं जिससे आप आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। पता भी लिखा हुआ है ग्राम औंधी भिलाई तीन। और सीमेंट व मिट्टी से दुर्गा, गणेश व अन्य सभी प्रकार की मूर्तियाँ ऑर्डर देने पर बनाया जाता है। तो चलिए अंदर चलते हैं, और ये गेट है, अंदर चलते हैं। यहाँ पे जो है बहुत सारे जो है गणेश भगवान जी की जो मूर्ति है वो तैयार किए हुए हैं, और साथ ही साथ इसमें कलर का काम भी हो गया है। पहुंच चुके हैं। ये देख सकते हैं सामने में आप लोग को नज़र आ रहा होगा, ये देखिए ये है मूषक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सामने में है गणेश भगवान जी जो कि नंदी बैल में बैठा हुआ है। बहुत प्यारा मूर्ति जो है बना हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। और इसमें जो है कलर का काम हो गया है, और एक हाथ में भी देख सकते हैं सांप जो है लिए हुए हैं, और एक हाथ में देख सकते हैं ये लिए हुए हैं। बहुत सुंदर बनाया हुआ है इस मूर्ति को आप लोग देखिए, औंधी गांव में है। और यहाँ पे भी एक से एक बढ़कर मूर्ति जो है बनाया जाता है। और पिछले टाइम भी यहाँ पे मैं आया हुआ था, उस टाइम कलर नहीं हुआ था, तो अभी पूरे में देख सकते हैं कलर हो गया है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं बहुत सुंदर यहाँ पे जो है कलर किए हुए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और अंदर अपन चलते हैं, आप लोगों को दिखलाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे जो है सामने में आप लोग को यहाँ पे भगवान बजरंगबली जी के जो है मूर्ति आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। देख सकते हैं अभी पॉलीथीन से जो है एक साइड ढका हुआ है। बहुत सुंदर, कैसा लग रहा है कमेंट करके हमें बताइएगा आप लोग। इस साइड में ये देखिए यहाँ पे बहुत सारे जो मूर्ति बनकर तैयार हो गए हैं, कलर भी हो गया है, लेकिन अधिकतर इसमें देख सकते हैं जो है अभी पॉलीथीन को ढका हुआ है। ये देखिए इस वाले में भी नीचे में ढका हुआ है और ऊपर जो है खुला हुआ है। ये देखिए बहुत सुंदर यहाँ पे हमारे गणेश भगवान जी साथ में माता जी भी बैठी हुई है। इसको दिखलाते हैं। ये देखिए पीछे का बैकग्राउंड भी आप लोग देख सकते हैं, बहुत सुंदर बना हुआ है। ये हमारे गणपति महाराज, ये देखिए बहुत सुंदर। और ये नीचे में क्या है, बैल, हाँ बैल ही है, बैल के ऊपर विराजमान है हमारे गणपति महाराज जी। ये देखिए यहाँ पे है गणेश भगवान जी और पीछे में है माता। तो आप लोग देख सकते हैं बहुत सुंदर। आगे बढ़ते हैं और आप लोग को दिखलाते हैं वो वाला हनुमान भगवान जी को आप लोग देख सकते हैं, बहुत सुंदर लग रहे हैं। ये भी मूर्ति देखिए हमारे गणेश भगवान जी को, बहुत सुंदर। पिछले टाइम जब मैं आया हुआ था ना तो इसमें कलर नहीं हुआ था। और ये जो पूरा फूल है आप देख सकते हैं पूरे मतलब शरीर में यहाँ पे आइट साइड में आप लोग को दिखाई दे रहा होगा जो है फूल नज़र आ रहा होगा आप लोगों को। ये देखिए पॉलीथीन की वजह से थोड़ा सा आप लोग को अच्छे से नज़र नहीं आएगा, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को दिखलाने का। और ये तो मैं आप लोगों को दिखलाया हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे है हमारे बाल गणेश, देख सकते हैं यहाँ पे माता जी जो है गोद में ली हुई है, देख सकते हैं। पॉलीथीन की वजह से अच्छे से नज़र नहीं आ रहा होगा, आप लोग देख सकते हैं। तो ये देखिए बहुत सुंदर हमारे गणेश भगवान जी, बाल गणेश, और साइड में है मूषक। कैसा लग रहा है कमेंट करके हमें बताइएगा। ये देखिए बहुत सुंदर, कैसा लग रहा है आप कमेंट करके हमें बताइएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे भी बहुत सारे जो है मूर्ति नज़र आ रहे हैं। ये देखिए मस्त लग रहा है। और इसको जो है कलर किए ना, अलग अलग कलर किए हुए देख सकते हैं। फेस में जो है अलग कलर किए हुए हैं और आइड साइड में जो है अलग कलर किए हुए हैं। ये देखो कैसा लग रहा है आप बताइए हमें। इससे बड़ी जो मूर्ति है ये है, देख सकते हैं हमारे गणेश भगवान जी, बहुत सुंदर। यहाँ पे आप लोग देखो, और इसमें पूरा कलर हो गया है और इसमें पूरे जो श्रृंगार काम भी लगभग कंप्लीट हो ही गया है। और अभी जो गणेश स्थापना होने में लगभग अभी आठ से नौ दिन बचा हुआ है। यहाँ पे देखो, ये भी देखिए मस्त सुंदर, छोटा सा, ज़्यादा बड़ा नहीं है, लगभग वही तीन चार फीट के आसपास में है। यहाँ पे भी देखिए, यहाँ की जो मूर्तियाँ में जो है ना मस्त सुंदर जो है डिज़ाइन वगैरह किया हुआ है। और अधिकतर यहाँ पे जैसे कि आप लाते हैं ना फोटोग्राफ, उस हिसाब से भी यहाँ पे बनाया जाता है। यहाँ पे देखो बहुत प्यारा हमारे गणेश भगवान जी जो है लिखते हुए यहाँ पे दिखलाया हुआ है।
ये देखिए बहुत प्यारा लग रहा है। छोटा छोटा जो गणेश यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। यहाँ की जो मूर्ति जो है ज़्यादा बड़े नहीं है और ज़्यादा ज़्यादा लगभग चार से पाँच फीट सात फीट आसपास के है। और यहाँ पे देखो मस्त सुंदर सा यहाँ पे है गणेश भगवान जी और साथ में माता जी बैठी हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आप लोगों को और दिखलाते हैं। यहाँ पे बहुत सारी मूर्तियाँ हैं। ये देखो हमारे गणेश भगवान जी धनुष बाण लिए हुए हैं और आइट साइड में आप लोग को नज़र आ रहा होगा एक साइड शेर है और एक साइड भी शेर है। ये देखिए, और ये तो ढका हुआ है यहाँ पे और यहाँ भी ढका हुआ है। आगे बढ़ते हैं और ये देखिए मस्त सुंदर सा, ये देखो पीछे का बैकग्राउंड भी आप लोग देखिए और मस्त सुंदर सा कलर भी किए हुए हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं छोटा सा मूसक भी है। ये देखो हमारे गणेश भगवान जी। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं मस्त लग रहे हैं। ये देखिए हमारे गणेश भगवान जी जो कि मस्त सिंहासन में बैठे हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे तो सभी जो है ढके हुए हैं। और ये वाले हमारे गणेश भगवान जी को देख सकते हैं। पीछे से दिखला रहा हूँ मैं आप लोगों को, अभी सामने से दिखलाता हूँ मैं। बहुत सुंदर बना हुआ। और ये है बैल, नंदी बैल बोल सकते हैं। और यहाँ पे भगवान शिव जी, साथ में माता पार्वती और सामने में है गणेश भगवान जी। इसमें भी कलर कर रहे हैं, देख सकते हैं। ये देखो, चलिए आगे से दिखलाते हैं। ये देखो यहाँ पे भी मस्त सुंदर सा, इसमें भी देखिए कलर कर रहे हैं यहाँ पे माला में। और मस्त छोटा सा हमारे बाल गणेश। और ये कौन सा मूर्ति दादी, ये वाला कौन सा ये?
ये ये जाही रायपुर।
हाँ नहीं तो ये कौन सा मूर्ति ये?
यह यह कार्तिक धन का हरे नारद।
अच्छा नारद है।
मीरा बजात ना नहीं वो हर का तो धरे
हम्म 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 वो पार वाला है ना, वो वाला सामने में वो नारद जैसे लग रहा है। ये कार्तिकेय भगवान जी हो सकते हैं।
ये कार्तिक होई का।
तो देख सकते हैं ये है कार्तिकेय भगवान जी हैं।
ये देखिए, इसी को मैं बोल रहा था। यहाँ पे देख सकते हैं पीछे में है भगवान शंकर जी, साथ में माँ पार्वती है और सामने में भगवान गणेश जी है। और ये है नंदी बैल, और सामने से तो ढका हुआ है लेकिन आप देख सकते हैं पीछे से ये है सबसे बड़ा नंदी बैल। उसी के ऊपर में हमारे भगवान पूरी फैमिली बैठे हुए हैं। इसमें तो अभी काम चल ही रहा है, देख सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। जितने भी यहाँ पे कलर का काम हुआ था उसी को मैं आप लोगों को दिखलाया हूँ। और दूसरे वाला जो गोदाम है वहाँ पे अभी कलर का काम नहीं हुआ है, तो जैसे कलर होगा तो आप लोगों को ज़रूर दिखलाएंगे नेक्स्ट टाइमिंग में। और यहाँ के जितने भी कलर हुए उसको मैं आप लोगों को दिखलाया हूँ, कैसा लगा आप बिल्कुल कमेंट करके बताइएगा। I hope ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बहुत जल्द मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में।